जय हिंद बच्चों, स्वागत है अपने इस YouTube channel में। आज की इस वीडियो में एक बार फिर से हम कक्षा 12 के विद्यार्थियों के लिए हिस्ट्री के बहुत ही महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर आए हैं, जो परीक्षा से वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए बच्चों, देर न करते हुए देखते हैं। देखो बच्चों, NCERT रहेगा और सभी बोर्ड के लिए स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा बच्चों। ऐसे क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम यानी नौकरियों में बहुत पूछे जाते हैं प्रश्न। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता को और किस नाम से जाना जाता है। हड़प्पा सभ्यता बच्चों आप जानते हैं, हड़प्पा सभ्यता को और किस नाम से जाना जाता है? तो सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सर जॉन मार्शल ने किस वर्ष हड़प्पा सभ्यता की खोज की घोषणा की थी? सर जॉन मार्शल ने सर्वप्रथम किस वर्ष हड़प्पा सभ्यता की खोज की घोषणा की थी? तो बच्चों 1924 ईस्वी को। हड़प्पा सभ्यता के साक्ष्य सर्वप्रथम किस स्थान से प्राप्त हुए? हड़प्पा सभ्यता के साक्ष्य सर्वप्रथम यानी सबसे पहले किस स्थान पर से प्राप्त हुए थे? तो सही जवाब बच्चों हो जाएगा ए, हड़प्पा। हड़प्पा से जो है प्राप्त हुए थे। मोहनजोदड़ो में उत्खनन आरंभ हुआ था। मोहनजोदड़ो में उत्खनन जो है आरंभ हुआ था, कब हुआ था? 1922 ईस्वी में। सही जवाब बच्चों बी हो जाएगा। मोहनजोदड़ो में जो उत्खनन आरंभ हुआ था 1922 ईस्वी में आरंभ हुआ था। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है बच्चों, पुरातात्विक सर्वेक्षण के प्रथम डायरेक्टर जनरल कौन थे? पुरातात्विक मतलब भैया जो खुदाई उदाई बच्चों प्राप्त होती है। तो भारतीय पुरातात्विक जो खुदाई उदाई करवाता है उसे पुरातात्विक बोला जाता है। तो भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के प्रथम डायरेक्टर जनरल जो है कौन थे? तो कनिंघम। सही जवाब बच्चों जो है सी हो जाएगा, कनिंघम थे। भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता कौन थी? भारत की प्रथम जो है नगरीय सभ्यता हड़प्पा सभ्यता को माना जाता है। भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता कौन थी? तो हड़प्पा सभ्यता थी। हड़प्पा सभ्यता में अधिकतर किस धातु का प्रयोग किया जाता था? तांबा, पीतल, कांसा, लोहा। हड़प्पा सभ्यता में अधिकतर किस धातु का प्रयोग किया जाता था? तो बच्चों जो है सही जवाब सी हो जाएगा, कांस्य, यानी कांसे का जो है प्रयोग किया जाता था। किसे मृतकों का टीला कहा जाता है अथवा निम्नलिखित किसे मृतकों का टीला कहा जाता है? तो माँ से मृतकों, माँ से मोहनजोदड़ो, यानी मुर्दों का टीला। कभी कभी परीक्षाओं में पूछ जाता है दोस्तों कि मुर्दों का टीला किसे कहा जाता है? तो माँ से मुर्दों, माँ से मोहनजोदड़ो, माँ से मृतकों, माँ से मोहनजोदड़ो। मृतकों का टीला जो है मोहनजोदड़ो को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से मनका बनाने का प्रमाण प्राप्त हुआ है? धौलावीरा, रोपड़, चन्हुदड़ो, कालीबंगा। तो 9 का सही है बच्चों जो क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, चन्हुदड़ो। हड़प्पा संस्कृति किस स्थल से मनका बनाने का प्रमाण प्राप्त हुआ है? चन्हुदड़ो। लोथल स्थित है। लोथल बच्चों ये जो है गुजरात में भोगवा नदी के तट पर स्थित है, जहाँ से बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं। लोथल से बच्चों बंदरगाह के साक्ष्य मिले, यानी गोदीवाड़ा के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? लोथल से मिले हैं। लोथल कहाँ है? गुजरात में स्थित है और भोगवा नदी के तट पर स्थित है।
हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल को बंदरगाह की संज्ञा मिली है? हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल को बंदरगाह की जो है संज्ञा मिली है? सही है बच्चों हो जाएगा डी हो जाएगा लोथल। अभी हमने बताया चाहे जैसे पूछे लोथल ही होगा। बंदरगाह साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? लोथल से मिले हैं। लोथल कहाँ है? गुजरात में है। हड़प्पा सभ्यता की सिलखड़ी मुहरें आकार में किस प्रकार होती थी? गोल, चौकोर, त्रिभुजाकार, ये सभी। तो 12 का सही है बच्चों जो है सी हो जाएगा, चौकोर होती थी। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विशाल अन्नागार का साक्ष्य हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से प्राप्त हुआ है? विशाल अन्नागार का साक्ष्य हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से जो है प्राप्त हुआ है? तो बच्चों सही जवाब ये हो जाएगा, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। माधव स्वरूप वत्स द्वारा हड़प्पा में उत्खनन का आरंभ किस वर्ष हुआ था? माधव स्वरूप वत्स द्वारा हड़प्पा में उत्खनन का आरंभ वर्ष कब माना जाता है? तो 14 सही है बच्चों डी हो जाएगा, वर्ष 1921। वर्ष 1921। हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं? तो जुते हुए खेत के साक्ष्य बच्चों जो है कालीबंगा से मिले हुए हैं। कहाँ से? कालीबंगा। कालीबंगा कहाँ है? राजस्थान में स्थित है। कहाँ से कालीबंगा? कहाँ से काले रंग की चूड़ियाँ। कालीबंगा का अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियाँ। हड़प्पा सभ्यता में लोग किसकी पूजा करते थे? हड़प्पा सभ्यता में लोग जो है किसकी पूजा करते थे? तो बच्चों माता देवी की पूजा करते थे, आदि शिव की भी पूजा करते थे, प्राकृतिक तत्व की पूजा करते थे, यानी जो है ये सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि SR Rao द्वारा वर्ष 1955 में किस स्थान का जो है उत्खनन कार्य आरंभ किया गया? SR Rao द्वारा जो है वर्ष 1955 में किस स्थान का जो है उत्खनन कार्य आरंभ हुआ था? तो बच्चों सही जवाब सी हो जाएगा, लोथल। क्या हो जाएगा? लोथल। लोथल कहाँ है? गुजरात में स्थित है। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता के पश्चात भारतीय उपमहाद्वीप पर किस प्रकार के परिवर्तन हुए? चलिए अगला क्वेश्चन देखो बच्चों, मस्त रहो, हंसते रहो, है कि नहीं? देखो टेंशन पढ़ोगे आपको याद नहीं होगा, आप इतने क्वेश्चन नहीं याद कर सकते हैं, लेकिन मस्त होकर पढ़िए एकदम याद रहेगा। हड़प्पा सभ्यता के पश्चात भारतीय उपमहाद्वीप पर किस प्रकार के जो है परिवर्तन हुए? तो बच्चों आरंभिक राज्यों का उदय, नगरों का उदय, वर्गों का उदय, उपरोक्त सभी हो जाएगा, यानी जो है डी हो जाएगा। भारतीय उपमहाद्वीप पर लोहे की खोज कब हुई? भारतीय उपमहाद्वीप पर लोहे की खोज जो है 7वीं शताब्दी ईसा पूर्व में हुई थी बच्चों। 7वीं शताब्दी ईसा पूर्व में भारतीय उपमहाद्वीप पर लोहे की जो है खोज हुई थी। बच्चों जो शताब्दी होती है वो जो है 100 वर्षों की होती है। अगला क्वेश्चन है भैया कि मगध का संबंध किन राजाओं से था? मगध का संबंध किन राजाओं से था? तो बच्चों ये सभी, यानी बिंबिसार से भी था, महापद्मानंद से भी था, अजातशत्रु से भी था। देखो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगातार 3-4 वर्षों से परीक्षाओं में पूछा जा रहा है।
अर्थशास्त्र के लेखक बच्चों कौन है? तो अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य को माना जाता है, जिनके बचपन का नाम विष्णुगुप्त है। कौटिल्य के बचपन का नाम विष्णुगुप्त है। इन्हें जो है चाणक्य के नाम से भी जाना जाता है। तो अर्थशास्त्र का जो लेखक है वो कौटिल्य जी हैं। इंडिका के लेखक थे, इंडिका के लेखक कौन है? महात्मा गांधी, मेगस्थनीज, चंद्रगुप्त, चाणक्य। तो बच्चा सही जवाब 5 का बी हो जाएगा, मेगस्थनीज। यानी इंडिका के लेखक जो है कौन है? मेगस्थनीज जी हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा यूनानी देव दूत सेल्यूकस द्वारा जो है चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया था? तो सही जवाब हो जाएगा मेगस्थनीज। सही जवाब बी हो जाएगा बच्चों, मेगस्थनीज जो है भेजा गया था। अगला क्वेश्चन बच्चों हम लोग देखेंगे, आपके सामने अगला क्वेश्चन जा रहा है। मौर्य प्रशासन में उच्च अधिकारियों को क्या कहा जाता था? तो मौर्य प्रशासन में उच्च अधिकारियों को जो है तीर्थ कहा जाता था। क्या कहा जाता था? तीर्थ कहा जाता था। मौर्यकालीन नगर प्रशासन व्यवस्था में किस समिति का कार्य तैयार वस्तु को की देखभाल करना था? तो सही है बच्चों जो है पांचवी समिति, पांचवी समिति। अशोक के सारनाथ स्तंभ में कितने शेर बनाए गए थे? अशोक के सारनाथ स्तंभ में कितने शेर बनाए गए थे? तो जो है 4 शेर बनाए गए थे। साम्राज्य के अधिकांश हिस्से में अशोक के शिलालेख लिखे गए थे, प्राकृत में, संस्कृत में, पाली में, तमिल में। तो बच्चों 10 सही जवाब क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, प्राकृत में। साम्राज्य के अधिकांश हिस्से में अशोक के शिलालेख मतलब जो शिलाओं पर लेख मिलते हैं, पत्थरों पर लेख मिलते हैं, उसे शिलालेख बोलते हैं। अशोक के अधिकांश प्राकृतिक अभिलेख लिखे गए थे खरोष्टी में, ब्राह्मी में, अरेमाइक में, ग्रीक में। तो 11 सही बच्चों बी हो जाएगा, ब्राह्मी लिपि में लिखे गए थे। मेगस्थनीज जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, कवि था कि नाविक था कि इतिहासकार था कि चिकित्सक था? तो बच्चों एक इतिहासकार था। मेगस्थनीज जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था वो जो है एक इतिहासकार था। निम्नलिखित में किसके अभिलेखों में राजा को देवता का प्रिय बताया गया है? तो अशोक बच्चों सही जवाब जो है ए हो जाएगा, अशोक हो जाएगा। ठीक भैया। प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की है? प्रयाग प्रशस्ति की जो है रचना किसने की है? तो बच्चों हरिसेन। प्रयाग प्रशस्ति की रचना जो है किसने की है? हरिसेन ने जो है की है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बच्चों, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, नौकरियों में बहुत परीक्षाओं में पूछे जाते हैं ऐसे सब क्वेश्चन। हर्षचरित की रचना की थी, हर्षचरित की रचना जो है किसने की थी बच्चों? तो बाणभट्ट ने की थी। हर्षचरित की रचना जो है बाणभट्ट ने जो है की थी। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत के तमिल करम क्षेत्र में कौन शामिल नहीं था? चोल, प्रतिहार, चेर, पांड्य। तो 16 सब सही जवाब सी हो जाएगा, प्रतिहार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चोर, चेर और पांड्य जैसे राज्यों का उदय किस क्षेत्र में हुआ था? किस क्षेत्र में जो है हुआ था? तो बच्चों तमिल तमिलकम। सही जवाब सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों हम लोग देखते हैं। किस वर्ष पुरातत्ववेत्ता बी बी लाल ने हस्तिनापुर नामक गांव उत्खनन करवाया था? किस वर्ष? तो यहाँ का सही जवाब बच्चों जो है क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, वर्ष 1951 से 1952 ईस्वी में। महाभारत में श्लोकों का वर्णन किस भाषा में किया गया है? महाभारत में श्लोकों का वर्णन जो है किस भाषा में किया गया है? तो 2 का बी हो जाएगा बच्चों, संस्कृत भाषा में जो है किया गया है। महाभारत के रचयिता कौन है? वेद व्यास जी हैं महाभारत के रचयिता। और वाल्मीकि किसके रचयिता है बच्चों? तो रामायण के रचयिता कौन है? वाल्मीकि जी है। महाभारत के रचयिता कौन है? व्यास जी हैं। देखो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। देखो बच्चों लगातार कई वर्षों से परीक्षाओं में जो है पूछा जा रहा है, आप लोग देख सकते हैं। रामायण के रचयिता कौन है? तो आ गया, रामायण रचयिता जो है वाल्मीकि जी हैं। कौन है? वाल्मीकि जी हैं। रज्जमनामा यानी युद्धों की किताब फारसी अनुवाद है रामायण का, महाभारत का, भगवत पुराण का, भगवत गीता का। तो 5 का सही जवाब बच्चों जो है सी हो जाएगा, महाभारत का हो जाएगा। भगवत गीता सबसे महत्वपूर्ण उपदेशात्मक अंश है। भगवत गीता सबसे महत्वपूर्ण उपदेशात्मक अंश है, तो ये जो है महाभारत का बच्चों सही जवाब जो है सी हो जाएगा, महाभारत का हो जाएगा। श्रीमद् भगवत गीता महाभारत के किस पर्व का अंश है? श्रीमद् भगवत गीता महाभारत के जो है किस पर्व का अंश है? तो 7 का सही बच्चों बी हो जाएगा, भीष्म पर्व। महाभारत कालीन समाज में ब्राह्मणों से किस प्रकार की अपेक्षा की जाती थी? महाभारत कालीन समाज में जो है ब्राह्मणों से किस प्रकार की अपेक्षा की जाती थी? तो 8 सही है बच्चों जो है डी हो जाएगा, ये सभी यानी साधना, बौद्धिक श्रेष्ठता, त्याग सभी हो जाएगा। महाभारत कालीन समाज में क्षत्रियों को दूसरा स्थान प्राप्त था। किस विद्वान ने क्षत्रियों को यज्ञ करना, शस्त्र धारण करना इत्यादि कार्य जो है बताए? तो सही है बच्चों यहाँ जो है सी हो जाएगा, कौटिल्य। सही जवाब सी हो जाएगा, कौटिल्य हो जाएगा। महाभारत के समालोचनात्मक संस्करण की शुरुआत किसने की थी? किसने की थी बच्चों? तो सही जवाब सी हो जाएगा, BS Sukthankar. स्मृत ग्रंथों में कितने प्रकार के विवाहों की चर्चा की गई है? स्मृत ग्रंथों में कितने प्रकार के विवाहों की जो है चर्चा की गई है? तो बच्चों 8 प्रकार के विवाहों की चर्चा की गई है। किस विवाह के अंतर्गत पिता अपनी पुत्री को वर की पूजा करके सौंपता था? किस विवाह के अंतर्गत पिता जो है अपनी पुत्री को वर की पूजा करके सौंपता था? तो 12 सही है बच्चों जो है सी हो जाएगा, ये हो जाएगा प्रजापत विवाह। कौन सा विवाह हो जाएगा? प्रजापत विवाह। अगला क्वेश्चन है, कितनी ईसा पूर्व के बाद गोत्र पद्धति का जो है उदय हुआ? तो बच्चों 1000 ईसा पूर्व। कितनी ईसा पूर्व के बाद जो है गोत्र पद्धति का उदय हुआ? तो 1000 ईसा पूर्व के बाद। तो बच्चों ये थे महत्वपूर्ण क्वेश्चन बहुविकल्पी कक्षा 12 के विद्यार्थियों के लिए हिस्ट्री के। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.